अस्सलाम वालेकूम केसव आप सब उम्मीदे आप सब ठीक होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं तंदूरी रोटी आए देख लेते हैं यहां मैंने दो कप मेदा ले लिया है दो कप मेदा धाई सो ग्राम है एक चमज हम नमक डाल देंगे एक चमज हम बेकिंग पाउडर डाल देंगे वन फोर चमज हम खाने का सोडा डाल देंगे और एक चमज चीनी डाल देंगे इन सबी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम दो चमज नहीं डाल देंगे दही को भी आटे में मिक्स कर लेंगे अच्छे से थोड़ा समय नहीं यहां गुनगुना पानी लिया है उससे हम आटा गुंथ लेंगे और आटे का डू तैयार कर लेंगे अच्छे से मल लेंगे अच्छे से मल लेंगे आटे को हम एक बोल में ट्रांस्फर कर देंगे उस पर ओइल लगा लेंगे ताकि उपर से पपड़ी न जम जाए उसको कवर करके हम तीन से चार गंटे के लिए रख लेंगे यह दिखे आटा फुल गया है यह दिखे आटे में जाली पर लगे है यह देख आप देख सकते हो अब हम आटे को अच्छे से मिला लेंगे और उसके लोई बना लेंगे नोई बना कर हम रोटी को बेल लेंगे इस तरीके से हलके हच से हम रोटी को बेल लेंगे उपर से कलोंजी डाल देंगे अगर आपके पास कलोंजी नहीं है तो आप काले तिल भी ले सकते हो पीछे की साइड हम पानी लगा लेंगे और रोटी को हम तवे में डाल देंगे इसी तरीके से में दूसरी रोटी भी बना लेती हूँ कलोंजी को उपर से डाल कर हम बेलन से रोटी को बेल लेंगे ताकि निकले नहीं पीछे से हम पानी लगा लेंगे और रोटी को तवे पे डाल देंगे यह देखिए नीचे से रोटी सेक रही है उपर बबल आ गए है अब हम तवे को पल्टा देंगे और पीछे की साइड से भी रोटी को हम सेक लेंगे देखिए इस तरीके से यह देखिए आप देख सकते हो यह तंदूरी नान हमारा तैयार हो गया है उपर से गी या बटर लगा लेंगे उपर से हरा धनिया डाल के हम गार्निश कर लेंगे देखिए इस तरीके से हम दूसरी रोटी भी तैयार कर ली है पीछे पानी लगा लिया है ताकि रोटी तवे पे चिपक जाए इसे भी हम पलटा कर इस तरीके से से शेक लेंगे देखिए रोटी हमारी तैयार हो गई है आप देख सकते हो बिलकुल मार्केट में मिलती है वैसी तैयार हुई है रोटी देखिए कितनी सॉफ्ट हुई है आप देख सकते हो देख लेजे एकदम सॉफ्ट रोटी तैयार हुई है यह वीडियो आपको कैसा लगा लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना अल्ला हाफिज